हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे का सुपर टेस्टी तवा मिनी पिज़्ज़ा, क्योंकि आज इसे हम तवे के ऊपर बनाएँगे, जिससे कि इसे बनाना बहुत आसान है। कोई भी इसे आसानी से बना सकता है और क्योंकि ये गेहूँ के आटे से बनी हुई है तो ये पिज़्ज़ा टेस्टी के साथ साथ healthy भी है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर लेंगे एक कप गेहूँ का आटा। तो ये वही गेहूँ का आटा है जिससे हमारे घरों में रोज़ रोटी चपाती बनती है। इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और साथ ही में इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे हम खाने वाला सोडा भी कहते हैं या फिर मीठा सोडा भी कहते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम नमक डाल देंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम डालेंगे चीनी। और साथ ही में मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन फोर्थ कप दही। तो इसे चम्मच से मापे तो ये चार से पाँच बड़े चम्मच दही है। अब दही डालने के बाद ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसका हम आटा गूंथ के तैयार कर लेंगे। तो आटा को हमें अच्छे से मसल मसल के गूंथना है और यहाँ पर देखिए आटा को हमने अच्छे से गूंथ लिया है। अब इसके ऊपर हम एक चम्मच तेल डाल देंगे और इसे हम वापस से गूंथ लेंगे। तो यहाँ पर ज़रूरी पॉइंट ये है कि आटा को हमें अच्छे से मसलते हुए गूंथना है, तभी पिज़्ज़ा के लिए जो बेस है ना एकदम परफेक्ट बनेगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, आटा को हमने अच्छे से गूंथ लिया है। अब इसे हम रेस्ट दे देंगे। तो इसे हम 25 से 30 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे एक घंटे के लिए भी रेस्ट दे सकते हैं। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसे रखे हुए आधा घंटा हो गया है। तो एक बार और इसे मसलते हुए चिकना कर लेंगे। अब इसे हम एक बोर्ड के ऊपर रख के इसे हम इस तरह से रोल कर लेंगे। उसके बाद इसका हम पीसेस कट करेंगे। तो इसे हम इस तरह से इक्वल साइज़ में इसका हम पीसेस कट कर लेंगे और उसके बाद इसका हम पेड़े बना लेंगे। तो जितना हमने डो बनाया था ना, उतना में से चार मिनी पिज़्ज़ा बन के तैयार हो जाएँगे। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इक्वल साइज़ में सारे पेड़े बना लिए हैं। अब इस तरह से एक पेड़े के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएँगे और इसे हम बेल लेंगे। तो इसे हमें ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है और ज़्यादा इसे मोटा भी नहीं बेलना है। इसकी जो थिकनेस है ना, इस तरह से मैंने रखा है, ये देखें। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसके हम साइड साइड में डिजाइन दे देंगे। जैसे कि बाहर में जो पिज़्ज़ा हम खाते हैं ना, उसके साइड साइड में इस तरह से डिजाइन बनी होती है। तो इस तरह से हम हल्का हल्का फिंगर से डिजाइन दे देंगे। उसके बाद एक फोक की मदद से इसमें हम होल कर लेंगे, ये देखें इस तरह से। फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने एक पिज़्ज़ा बेस बना के तैयार कर लिया है और इसी तरह से बाकी का जो पिज़्ज़ा बेस है ना, उसे भी हम बेल के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर चारों बेस बना लिए हैं। अब गैस के ऊपर हमने यहाँ पर एक तवा रखा है, क्योंकि हम पिज़्ज़ा आज तवे के ऊपर बनाने वाले हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। आप चाहे तो इस पिज़्ज़ा को ना पैन में भी बना सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए तवा मीडियम गर्म होना चाहिए। अब इसके ऊपर ये पिज़्ज़ा बेस डालेंगे। तो जिस साइड से हमने यहाँ पर होल किया है ना, वो साइड को हम नीचे रखेंगे। तो इसी तरह से इसके ऊपर हम बेस को डाल देंगे और इसे हम कुछ सेकंड के लिए सेक लेंगे।
ज़्यादा देर तक इसे हमें नहीं सेकना है और यहाँ पर देखिए कुछ सेकंड हो गया है और इसका हम साइड चेंज कर देंगे। ये देखिए इसमें कितना प्यारा कलर आ गया है। तो इसी तरह से सारे बेस को हमें हल्का सा एक साइड से सेक लेना है, दूसरे साइड से हमें अभी नहीं सेकना है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सारे बेस को हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर देखिए चारों PIZZA बेस को हमने इस तरह से हल्का हल्का सेक लिया है और जिस साइड हमने सेका है वो साइड को ऊपर रखना है और जिस साइड नहीं सेका है उस साइड को हमें नीचे रखना है। अब ये चारों PIZZA बेस के ऊपर पहले हम एक एक चम्मच सजवान चटनी लगाएंगे, उसके बाद इसके ऊपर हम एक एक चम्मच टमाटो सॉस लगाएंगे। तो यहाँ पर आप सजवान चटनी और टमाटो सॉस आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा लगा रही हूँ और दोनों को अच्छे से इस तरह से मिक्स करते हुए इसके ऊपर हम फैला देंगे। तो आप चाहे तो इसके जगह डायरेक्ट PIZZA सॉस भी लगा सकते हैं। और यहाँ पर देखिए सारे बेस के ऊपर हमने इस तरह से सॉस लगा ली है। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ मोज़रेला चीज़। आप इसकी जगह कोई सा भी चीज़ ले सकते हैं। अगर आपके पास स्लाइस चीज़ है तो उसे भी आप छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़ के इसके ऊपर डाल सकते हैं। अब चीज़ डालने के बाद इस तरह से इसके ऊपर हम प्याज के पंखुड़ियों से सजा देंगे। ये देखें इस तरह से। तो हमने यहाँ पर एक प्याज को कट करने के बाद इसके पंखुड़ियों को अलग कर लिया है। अब प्याज के बाद एक शिमला मिर्च को भी मैंने इस तरह से कट कर लिया है। अब शिमला मिर्च को भी इस तरह से इसके ऊपर असेंबल कर देंगे। और यहाँ पर मेरे पास थोड़ा सा स्वीट कॉर्न था तो स्वीट कॉर्न भी इसके ऊपर हम डाल देंगे। तो आप चाहे तो सिर्फ शिमला मिर्च और प्याज से भी PIZZA को बना सकते हैं। अगर आपके पास पनीर है तो पनीर का छोटे-छोटे पीसेस करके इसके ऊपर डाल सकते हैं, या फिर आप चाहे तो टमाटर का भी छोटे-छोटे पीसेस कट करके इसके ऊपर डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर वापस से थोड़ा-थोड़ा चीज़ डाल देंगे। फ्रेंड्स आपको फिर से याद दिला दूँ, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। अब इसके ऊपर हम इस तरह से PIZZA मिक्स डाल देंगे। अगर ये ना हो तो आप इसके जगह मिक्स सर्व या फिर ओरिगानो भी डाल सकते हैं। तो मेरे पास मिक्सर भी था तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा मिक्सर भी डाल देती हूँ। अगर आपके पास इटालियन सीजनिंग है तो आप इसके ऊपर इटालियन सीजनिंग भी डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे। आप चिली फ्लेक्स की जगह थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, PIZZA बेक होने के लिए रेडी हो चुका है। अब क्योंकि हम PIZZA तवे के ऊपर बना रहे हैं तो यहाँ पर तवा को हमने मीडियम गर्म कर लिया है। अब इसके ऊपर इस तरह से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। अब तवे के ऊपर सारे PIZZA को हम इस तरह से एक एक करके रख देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अभी से PIZZA देख के कितनी टेम्पटिंग लग रही है। फ्रेंड्स आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं और कौन सा सिटी से देख रहे हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे भी पता चले आप मेरी वीडियो को कितना पसंद कर रहे हैं।
अब इसे हम अच्छे से कवर कर देंगे। तो ये बर्तन इसके ऊपर अच्छे से फिट बैठ रही थी तो मैंने इसी बर्तन से इसे कवर कर दिया है। आपके तवे के ऊपर जो भी बर्तन अच्छे से फिट बैठे आप उसी बर्तन से तवे को अच्छे से कवर कर दीजिएगा। अब इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए बेक करेंगे। गैस का फ्लेम हमने एकदम लो रखा है और इसे लो फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए बेक करेंगे। आप चाहे तो इसे बीच में एक बार चेक भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए इसे बेक होते हुए सात मिनट हो चुका है। अब इसका हम ढक्कन हटाएंगे।
वाह, आप देख सकते हो कितना बढ़िया से चीज़ इसमें अच्छे से मेल्ट हो गया है। और मैंने मिनी पिज़्ज़ा के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा ही चीज़ और ज़्यादा ही सॉस डाल दिया था, इसके वजह से ये तवे के ऊपर फैल गया है।
फिर भी कोई भी दिक्कत नहीं है, ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ। आप जब बनाइएगा ना तो थोड़ा सा सॉस का क्वांटिटी कम कर दीजिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देख के कितनी टेम्पटिंग लग रही है और यकीन मानिए खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। एक बार जब आप मेरे तरीके से पिज़्ज़ा बना लेंगे ना तो मैं गारंटी से कहती हूँ बार बार आप इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। और ये क्योंकि पिज़्ज़ा गेहूं के आटे से बनी हुई है तो ये टेस्टी के साथ साथ healthy भी है। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है super tasty and super healthy mini tawa pizza. तो इस पिज़्ज़ा को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाएं फ्रेंड्स, ये आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाना भी बहुत आसान है। और सबसे अच्छी बात है कि ये पाँच मिनट में बनके तैयार भी हो जाती हैं। तो जब भी आपको पिज़्ज़ा खाने को मन करे तो बाहर से क्यों लाना, आप इसे healthy तरीके से घर में ही आप इसे पाँच मिनट में बना सकते हैं और इसे आप बना के बच्चों को भी दे सकते हैं, क्योंकि ये टेस्टी के साथ साथ healthy भी है फ्रेंड्स। तो इस पिज़्ज़ा को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.